नमस्कार मैं हूँ शद्दज दुर्वेदी और आप देख रहे हैं SME पूस्ट लाइब बेश है आज की खास SME खबरे उडिसा सरकार ने इन्वेस्ट इंडिया के साथ एक MOU साइन किया है जिसके तहर दोनों मिल कर स्टाटप उडिसा को प्रमोट करेंगे सरकार ने स्टाटप उडिसा हेल्प लाइन नंबर भी शुरू किया है उत्ताप्रदेश की ने मुख्यमत्री योगी आदितिनात राजी को एक स्टाटप राजी बनाने पर जोर दे रहे हैं इस दिशा में जल्द ही लखनों में देश का सबसे बड़ा स्टाटप इंक्यूबेटर स्थापित किया जाएगा एक रिपोर्ट के अनुसार स्टाटप इंडिया प्रोग्राम को एक साल से ज्यादा होने के बाद भी मुश्किले कम नहीं हो रही है अब तक 208 में से सिर्फ 10 कंपनियों को टेक्स छूट मिली है तो वहीं 10,000 करोड के फंड आफ फंड में से सिर्फ 114 करोड रुपे का फंड मिल पाया है उत्तर प्रदेश की नई सरकार के कानपूर की चमड़ा एकाईयों को दूसरी जगह स्थानांतरित करने के बयान के बाद चमड़ा कारोबारी परिशान है क्योंकि इस समय उनके पास लगभग 500 करोड के ओडर है और एकाईयों के हटने से ओडर पूरे नहीं हो पाएंगे खादी विलिज इंडस्ट्रीज एंड कमीशन के विए इसी ने असम वन विभाग के साफ मिलकर काजी रंगा पार्ग के पास एक ट्रेनिंग और उत्पास सेंटर खुला है जहां कॉटन खादी का निर्मान होगा IIM इंडोर ने इंक्यूबेशन सेंटर के शुरू होने के बाद कहा है कि आब उनका लक्षी स्टार्ट अप शुरू करने वाले छात्रों की संक्या को तीन गुना करना है भारत का हैंडिक्रफ एक्सपोर्ट रिकॉर्ड लेवल पर पहुंच गया है CECA पर बाद शुरू करेंगे एक रिपोर्ट के अनुसार आने वले महिनों में रुपिया डॉलर के मुकाबले मजबूत होकर 63 रुपे तक जा सकता है फ्लिपकाड ने अपने सबसे बड़े फंडिंग राउंड का एलान करते हुए काहा है कि वह है प्रतिसपर्दी कंपनी इबे को खरीद रहा है